अगला सवाल दीपिका ने पुछा है सद्गुरू, आपने एक दर्शन में कहा है कि आपको हर किसी से वैसे ही पेश आना चाहिए जैसे आप मुझसे पेश आते हैं सद्गुरू, आप करुणा वतार हैं लेकिन मेरे घर में एक अमानुवी दुष्ट प्राणी है उसमें आपको देखना मुश्किल हो जाता है इस परिस्थिती में मैं उससे कैसे निप्टूँ शादी के कितने सालों में ये विकास होता है या ये एक पतन है मुझे यकीन है कि एक समय में वो एक शांदार रोमेंटिक बढ़िया आदमी थे मैं नहीं जानता कि शादी के कितने सालों में वो एक दुष्ट जीव बन जाते है और आपकी कितनी भूमिका है एक दुष्ट जीव के निर्माण में देखिए खासकर अगर वो एक दुष्ट जीव है अगर ऐसा है तो ये आपका नजरिया है लेकिन खास कर अगर कोई व्यक्ति एक दुष्ट जीव है आपके घर में या आपके आफिस में या आप जहां भी हैं आपका किसी चीज को एक खास तरीके से देखना उनके बारे में नहीं है, ये आपके बारे में हैं क्या आप अपनी आँखों को, अपने मन को, अपने दिल को, अपने शरीर को सुख़द रखना चाहती हैं या दुख़द आप इस बारे में अपना मन बना लीजिए अब अगर आप उन्हें देखती हैं, मैंने कहा कि उस दुष्ट जीव को भी आप कृपिया ऐसे देखें जैसे कि वो मैं हूँ मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको उसकी शिक्षाओं को सुनना है या उससे नए अभ्यास सीखने है नहीं, मैं कह रहा हूँ कि अगर आपने मुझे देखा है आदर, भक्ती, प्रेम, स्नेह के भाव के साथ जो भी आपकी भावना है अगर आपके पास वो है, तो कृपिया हर चीज़ को उसी से देखिए क्योंकि मैं बस ये कह रहा हूँ कि आपके पास एक शरीर है, आपके पास एक मन है, आपके पास भावना है, ऊर्जा है हम अभी आपकी भावनाओं के बारे में बात कर रहे हैं अगर आप भावनाओं की मधूरता के एक खास तर तक पहुंचते हैं, अपने जीवन के किसी पल में, या तो अपने प्यार के कारण या भक्ती या करुणा या किसी भी वज़े से, आप मधूरता के एक खास तर तक पहुंचते हैं, ये आपके जीवन में एक उँचा मुकाम ह अब आपको उससे वापस नहीं आना चाहिए आपको ये देखना चाहिए कि उससे आगे कैसे जाएं मैं कह रहा हूँ कि जो भी आपकी सबसे उंची या सबसे मधूर या सबसे शांदार भावना थी उससे आधार रेखा बना दीजिए आप वहां से वापस क्यों आ रहे हैं अगर आपने वैसी भावना का अनुभव नहीं किया होता तब मैं आपसे क्या कहता आपने अपने जीवन में कौन सी सबसे मधुर भावना महसूस की है मेरा बच्चा ठीक है हर किसी को अपने बच्चे की तरह देखिए हमने आपको ये एक समय पर कहा था फिर मैंने देखा आप यहां बैठे आनंद और प्रेम के आंसू अपनी आखों से बह रहे थे फिर मैंने कहा हर किसी को उसी तरह देखिए जैसे आप अभी मुझे देख रहे हैं क्योंकि ये आपकी आखों को आपके मन को, आपके दिल को, आपके शरीर को और आपके जीव को मधुर और शांदार बना देगा ये उनके बारे में नहीं है खास कर अगर वो मुश्किल दे रहे हैं फिर आपको अच्छी ट्रेनिंग मिल रही है अगर आप नर्क जाते हैं तो भी आप अच्छे से रहेंगे हाँ क्योंकि किसी ने आपको गैरेंटी नहीं दिये क्या मैंने आपसे कभी कहा है कि मैं आपको स्वर्ग का टिकेट दिला दूँगा मैं आपको लगातार धमकाता रहा हूँ कि चीजें यही होंगी तो आपको समझना होगा कि ये आपके रूपांतरण के बारे में है आपके साथ समस्या ये है कि चुकि आपने वो क्या है वो क्या है वैसे भी मैं कोई नाम नहीं लेना चाहता आपने वो सारी रोमैंटिक किताबें पढ़ी जब आप एक टीनेजर थे और फिर आपने हर तरह की चीजों की कल पनाये कर ली सबसे पहले तो आप खुद के साथ ही मांदार नहीं है आपके हार्मोन असर दिखा रहे हैं अचानक आप किसी को देखते हैं वाह मुझे यकीन नहीं होता वो इतनी सुन्दर है वो कितनी जबरदस्ट है वो कितना हैंडसम है वो कितना अच्छा है हर चीज जो वो करता है आप खुद को बकवास से भर रहे हैं नहीं नहीं वे चाहे जो भी करें आप खुद को सुन्दर बनाईए अब अगर वे दुश्टा भरी चीजें कर रहे हैं आप फिर भी शानदार हैं ये बात अलग है आप जानते हैं कि वे दुश्टा भरी चीजें कर रहे हैं और आप तब भी शानदार हैं ये असाधारण है वे दुष्टा भरी चीजें कर रहे हैं लेकिन आप सोचते हैं कि वे सुन्दर चीजें कर रहे हैं ये मुर्खता पूर्ण बकवास है मैं आपको बताता हूँ कोई व्यक्ती जो भारतिय सेना में काम करता था उसने मुझे ये बात बताई क्योंकि हम उसी तरह की परिस्थिती में थे कहीं और तो उस समय वो ये बात बता रहे थे वे पूर्वोत्तर इलाकों में ड्यूटी पर थे जहां हाथियों की काफी आबादी है तो वो एक बटालियन के लीडर है वो मेरे खयाल से 18-20 लोगों के समूह का नितरित्व कर रहे हैं वे जंगल से होकर जा रहे हैं और उन्होंने एक बहुत बड़े हाथी को देखा हर कोई पीछे हट गया उन सभी के पास हतियार है ठीक है, शक्तिशाली हतियार ये घुस्पैट रोखने वाला दल है इसका मतलब वे पूरी तरह से हतियारों से लैस है वो हाथी को 100 मीटर, 200 मीटर की दूरी से मार गिरा सकते हैं वो जहां से भी चाहें लेकिन वे सब पीछे हट गए क्योंकि वे वहाँ उस मकसद से नहीं है लेकिन वो मुझे ये इसी लिए बता रहा था क्योंकि इस तरह की एक परिस्थिती, एक दक्षिन भारतिय व्यक्ती के साथ हुई तो अचानक उस ग्रूप में एक तमिल आदमी था, जो साजंट यानि एक हवलदार था उसने अपने हथियार नीचे रख दिये और कहा गणपती आ गए हैं, गणेश, गणेश और वो एक मंतर का पाठ करने लगा वो किसी गणपती मंतर को जानता था, वो जाप करने लगा वो सामने दोड़कर हाथी के पास चला गया, बस पचास फुट दूर और घुटनों के बल बैठ कया और जोर जोर से मंतर का पाठ करने लगा हाथी ने उसे देखा ये कौन बेवकूफ है जो उसे हर तरह के नामों से पुकार रहा है, जो उसे अच्छे नहीं लगते और ये लोग देख रहे हैं, किस तरह का चमतकार हो रहा है हाथी बस वहाँ खड़ा है और ये आदमी अपने घुटनों के बल बैठा मंतर का पाठ कर रहा है हाथी बहुत तेजी से आगे बढ़ा और दो सकेंड के भीतर या शायद पांच सकेंड में वो उस आदमी के उपर था, उसने उसे कुचल दिया पीछे घुमा और चला गया ये लोग भौचक के रह गए और वे उसे बस कुचले जाते देखते रह गए फिर कुच लोगों ने हतियार निकाल लिये जिस आदमी को मैं जानता था जो इस टोली का इंचार्ज था उसने उनको शांत किया क्योंकि वो पहले ही मर चुका था एक पल में वो आदमी मर गया था मैं आपसे ये इसी लिए कह रहा हूँ कि कि हाथी आपके साथ जंगली हाथी आपके साथ अच्ची चीजे नहीं करेगा बस इसलिए क्योंकि आप उसे भगवान कहते हैं आप उसे गणपती कहते हैं और उसकी पूजा करने की कोशिश करते हैं वो नहीं करेगा वो वही करेगा जो उसे करना है इसी तरह आपके घर में जो प्राणी है वो वही करेगा जो उसे करना है जो भी उसका गुण है मैं सिर्फ आपके बारे में बात कर रहा हूँ आप हमेशा जीवन को एक रिष्टे के रूप में सोचते रहे हैं नहीं नहीं, मैं चाहता हूँ कि आप समझें आपके पैदा होने से पहले या जब आप पैदा हो रहे थे तब भी आपका अपनी मा के साथ भी कोई रिष्टा नहीं था ये बहुत अलोग प्रिय होने वाली है, ये लोग मेरी आलोचना करेंगे लेकिन कृपिया इसे देखिए आपका कोई रिष्टा नहीं है, हमारा बस एक अस्तित्व है रिष्टा आपकी जरूरतों की वजह से बना आपने उन्हें भोजन के रूप में देखा, आप उनके पास गए आपने उन्हें अपने जीवित रहने के आधार के रूप में देखा, आपने उसे जल्दी से पहचान लिया जिस पल बच्चा पैदा होता है उसे किसी दूसरे पुरुष या किसी और महिला को सौंब दें और उन्हें बच्चे की सभी जरूरतों का ध्यान रखने दें बच्चा तुरंट उनके पास चला जाएगा ये पूरी सोच कि आपको लगता है कि वो आपके पास आ रहा है क्योंकि आप माँ है और आपने उसे पैदा किया है नहीं, सिर्फ जरूरतों के कारण वरना केवल अस्तित्व है ये अस्तित्व या तो सचेतन हो सकता है और एक अद्भुत उपस्थिती में रह सकता है और इसके लिए उपलब्ध हो सकता है या बस सरकस करता रह सकता है शुरू में आपकी माँ सब कुछ थी, वो सबसे अद्भुत प्राणी थी और फिर आप बड़ी हो गई, आप एक किशोर बनी और आपने एक लड़के को देखा वो सबसे शांदार आदमी था पूरी दुनिया में जब आपकी माँ बीच में आई अचानक आपको उनसे नफरत होने लगी जब वो आदमी आया वो सबसे सुन्दर था, फिर वो एक दुष्ट प्राणी बन गया या आपने ऐसा सोचा, अब आप सोचती हैं कि वो सबसे बुरा इंसान है, ये चलता रहता है मैं चाहता हूँ कि आप समझें कि सुन्दरता और बुराई दोनों आप बना रहे हैं मैं आप से ये बनाने के लिए, मैं आप से ये सोचने के लिए नहीं कह रहा हूँ कि ये व्यक्ति जो कुछ भी कर रहा है वो शांदार है, ये जीवित होने का एक मुर्खता पूर्ण तरीका है ये सिर्फ इतना है कि आगर आप सब कुछ देखते हैं, तो आपके पास जो भी चरम अनुभव है उसे आधार बनाए यही विकास है, आपने सांप और सीड़ी का खेल खेला है आपने वो खेल खेला है, सांप और सीड़ी का खेल जब आप इस खेल को खेलते हैं, तो आपका इरादा एक बार सीड़ी चड़ने के बाद वापस आने का नहीं होता आप एक सांप को नहीं छूना चाहते हैं आप एक और सीड़ी खोजना चाहते हैं एक और सीड़ी उपर जाना ये जीवन की एक सहज अभिव्यक्ति है तो एक बार जब आप अपने भीतर मिठास का एक निश्चित स्तर जान लेते हैं तो इसे नीचे मत लाइए यही आधार होना चाहिए अगला स्तर बेहतर और बेहतर होना चाहिए इसलिए जब मैंने कहा हर अभी आप यहाँ पर परमानंद की आंसुओं और मेरे साथ ऐसे प्यार से बैठे हैं फिर मैंने कहा यह आधार होना चाहिए इससे नीचे मत जाईए हर चीज़ को इस रूप में देखें, कम से कम इतना तो हुने दें अगर ये लगातार हो रहा है, बार-बार हो रहा है तो निश्चित रूप से आप एक और सीड़ी ले लेंगे बस थोड़ा सा समय लगेगा नीचे मताईए, मैंने बस यही कहा है और कृपिया उसका एक बुरे प्राणी के रूप में वर्णन न करें बिचार आदमी ये हुआ, मुझे लगता है कि मैं आपको बता चुका हूँ हो सकता है कि इन दिनों में से पहले मैं आपको बता चुका हूँ मुझे याद नहीं है, लेकिन मुझे इसे फिर से बताना चाहिए शंकरन पिल्लई ने सोचा कि उसकी पतनी का चक्कर चल रहा है उसने एक जासूस को काम पर रखा मैं इसे जल्दी जल्दी कह रहा हूँ, सिर्फ आपको याद दिलाने के लिए उसने कहा, मुझे उसके खिलाफ सबूत चाहिए तो जासूस घर के बाहर इंतजार कर रहा था उसकी पतनी घर से बाहर निकली, उसने उसका पीछा किया तो वो एक पार्क के पास गाड़ी पाक करके अंदर चली गई एक आदमी बेंच पर बैठा था, जैसे ही उसने इसे देखा, वो दोड़ता हुआ आया, वो दोड़ते हुए गई वे एक दूसरे से गले मिले, हाथ पकड़े और बेंच पर बैठ कर हसी खुशी बातें करते रहे उसने पूरा वीडियो लिया और कुछ ही घंटों में वो शंकरन पिल्ले के कार्याले में आया और कहा मुझे वो सबूत मिल गए है जो आप चाहते थे, सिर्फ एक दिन में, मैंने अपना काम किया, मेरे पास इसका सबूत है, ये वीडियो देखिए शंकरन पिल्ले ने वीडियो देखना शुरू किया और कहा नहीं मैं इस पर विश्वास नहीं कर सकता, नहीं नहीं ये नहीं हो सकता, ये इस पर विश्वास नहीं कर सकता जासूस बोला आप किस पर विश्वास नहीं कर सकते ये एक वीडियो है ये बनाया हुआ नहीं है ये वही वीडियो है जिसे मैंने अभी लिया है उसने कहा बात वो नहीं है मूर्क मैं विश्वास नहीं कर सकता कि वो इतनी मज़ेदार है इसलिए 15 दिनों के बाद जब आदमी कहीं दूर चला जाता है तो आप देखेंगे कि वो कितना मज़ेदार था खुद के साथ ऐसा मत कीजिए